Hello learners, last topic रह गया है हमारा इस चैप्टर का, chapter number 1 political theory and introduction का। Why should we study political theory? Political theory हमें पढ़नी क्यों चाहिए? प्रीवियस लेक्चर में हम जान चुके हैं Political Theory होती क्या है, पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स क्या होती है, है ना। ये सब कुछ हम, हमने पढ़ लिया कि क्या इसमें कंटेन होता है, क्या क्या होता है, है ना। तो what we study in political theory ये पढ़ लिया है। अब हम पढ़ेंगे कि हमें पढ़ना क्यों है, क्यों पढ़ना चाहिए Political Theory को। We may have a political idea but do we need to study political theory? हाँ, हम मानते हैं कि हमें, हमारे पास पॉलिटिकल आइडियाज़ होने चाहिए। क्या ज़रूरत, क्यों ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है Political Theory पढ़ने की? Is it not a more suit, suited for politician who practice politics? ये तो सिर्फ उसी को सुटेबल लगती है पॉलिटी, Political Theory, पॉलिटिक्स पढ़नी, जो, अ, पॉलिटिशियन के लिए ही होनी चाहिए Political Theory, उसके लिए पढ़नी ज़रूरी, ज़रूरी होनी चाहिए जो पॉलिटिक्स प्रैक्टिस करते हैं। और फॉर अ ब्यूरोक्रेट, ब्यूरोक्रेट्स के लिए होनी चाहिए जो पॉलिसीज बनाते हैं। और for those who teach political theory, जहाँ तो उसके लिए जो Political Theory को पढ़ाते हैं। और लॉयर हो गए, जज हो गए, जो इसमें इंटरप्रेट करते हैं Constitution और लॉयर को। भाई हम तो स्टूडेंट हैं, हमको क्यों पढ़ा रहे हो। और फॉर एक्टिविस्ट एंड जर्नलिस्ट, जो एक्टिवि-, एक्टिविस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनके, उनको पढ़नी चाहिए। Who expose exploitation and demand new rights, जो कि न्यू न्यू राइट्स की डिमांड करते हैं। What do we high school student, जो कि हम हाई स्कूल स्टूडेंट हैं, बच्चे हैं, gain by knowing the meaning of a freedom और equality. हमें क्या लेना है भाई freedom और equality के बारे में जान के। First of all, political theory is relevant for all the above target group. भाई ये सभी के लिए ज़रूरी है, जिसको आप बोल रहे हो कि पॉलिटिशियन को पढ़नी चाहिए, लॉयर को पढ़नी चाहिए, है ना, एक्टिविस्ट को पढ़नी चाहिए, सो ऑन, है ना, आपने ये इनको पढ़नी चाहिए। एज हाई स्कूल स्टूडेंट, जैसे कि हाई स्कूल के स्टूडेंट है, जैसे इलेवेंथ में हो, इलेवेंथ क्लास की बुक है, we may choose one of the above profession. ऐसा भी तो हो सकता है वो इनमें से कोई प्रोफेशन चूज कर ले, ठीक है, फ्यूचर में आने वाले समय में। ओके, आप चूज कर सकते हो, है ना, फ्यूचर में आने वाले समय में। It is relevant for us even now, अब भी आपके ऊपर रेलिवेंट है। Do we not learn a mathematician? Although not all of us will become a mathematician or engineer. भाई ऐसा तो हो सकता है कि भाई आप मैथमेटिशियन और मैथमेटिशियन नहीं बनना, इंजीनियर नहीं बनना, तभी आपने नहीं ली। Is it not because a basic arithmetic is a useful for life in general? मगर ये बेस बेसिक से काम आता है ये, जो बाकी तो हमारे इतना काम भी नहीं आता है ना आपको, ये जो मैथमेटिशियंस हैं उनके लिए ही ज़रूरी है मैथमेटिक्स, जो आगे इंजीनियर और मैथमेटिशियंस बनना चाहती हैं। Secondly, we all are going to be citizen entitled to vote and decide their issues. भाई हम सिटीज़न बनने वाले हैं, अडल्ट होने वाले हैं, हमें राइट टू वोट मिलने वाला है, तो क्या हमें इश्यूज पता होना चाहिए कि क्या क्या इश्यूज हैं, किस बेस पे हमें वोट देनी है। टू एक्ट अ रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो हमें रिस्पॉन्सिबिली रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्ट करनी है, जिम्मेदारी निभानी है हमें। It is helpful to have a basic knowledge, ये पढ़ के आपको बेसिक नॉलेज हो जाएगी पॉलिटिकल आइडियाज़ की, इंस्टीट्यूशन की, जो कि आपको शेप करेंगे वर्ल्ड में रहने के लिए। In information society that we learn to be reasonable and informal if we are a pa- participate in in Gram Sabha or uh, offer our views on website and a polls. तो अगर हम पार्टिसिपेट करेंगे, अगर पहले पता होगा तभी पार्टिसिपेट करेंगे भी, ग्राम सभा भी कुछ चीज़ होती है, ग्राम सभा के बारे में आप Political Theory में ही पढ़ने वाले हो, है ना। अगर आपको इन्फॉर्मेशन होगी तभी आप, आप पार्टिसिपेट कर पाओगे, अपने व्यूज़ को बता पाओगे, सही डिसीजन ले पाओगे, ठीक है, सही वोट डाल पाओगे। If we are a simply express arbitrary preferences, we will not be very effective. अगर हम ऐसे ही बिना जाने बस आप जा रहे हैं तो भाई ये इतना इफेक्टिव नहीं होगा। But if we are a thoughtful and a mature, we can use a new media to discuss and express our common interest. तो अगर हमें पता होगा तो हम अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस कर सकते हैं जो हमारे आइडियाज़ हैं। As citizen, we are a bit like the audience in a music concert. हम भी जैसे कि सिटीज़न है ना, आपको कंपेयर करना है एक म्यूज़िक कॉन्सर्ट के साथ अपने आप को। We are not a main performers interpre interpreting the song and melody. भाई हमें जब डीजे बजता है ना तो हम ऐसा नहीं है भाई हम खुद ही गाना लगा कर आते हैं। जब शादी ब्याह में आप पता है ना, गाना हम डांस कर रहे होते हैं, गाना कोई और बजा रहा होता है, है ना। तो भाई ये देखो सेम केस इसके साथ है, है ना। तो भाई गाना हमारे लिए पॉलिसीज कोई और करेगा, बनाएगा, हमारे लिए डांस हमें करना है उस पॉलिसी पे। But we set the agenda and appreciate the output and put in a new request. Have you noticed that a musician perform better when they know the audience is knowledgeable and appreci- appreciative? अगर हम उनको पता होगा, ऑडियंस को पता होगा, सिटीजन को पता होगा कि भाई उनकी नीड क्या है। गाने वाले को बोलकर आते हैं भाई ये वाला गाना लगा दे, तभी वो गाना लगाएगा। उसको क्या पता भाई कौन से गाना आपको अच्छा लगता है, किसके ऊपर आपको ज़्यादा अच्छा डांस आता है, है ना। तो अगर आपको पता है भाई गाने सुने हैं तभी आपने उसको बोला है ना भाई ये गाना लगा दो, है ना। ऐसे ही इसमें है, अगर आपको पता होगा तभी आप बोल पाओगे ना कि भाई ये हमारा, हमें ये चाहिए, हमें एम्प्लॉयमेंट चाहिए, हमें अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, हमें हॉस्पिटल्स चाहिए। अगर हमें पता होगा तभी बोलेंगे ना। And also an educated and a vigilant citizen make those who play politics more public spirited. तो भाई ये तभी हो पाएगा अगर हम इसमें इन्वॉल्व होंगे। ओके, हमें पता होगा। Thirdly, freedom, equality and secularism are not a abstract issue. ये एब्स्ट्रैक्ट इश्यूज नहीं है हमारी लाइफ में, ठीक है। ये सिर्फ ऐसा नहीं कि बस ये हो, होते हैं, मगर भाई ये तो बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, आप ऐसा बोल सकते हो। We daily encounter discrimination of various sort of in a family, school, colleges, shopping malls and so on. तो अलग-अलग फैमिली में, फैमिलीज में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव देखने को मिलता है आपको। We ourself have a prejudice against the people who are a different from us. हम भी बहुत बार ऐसा होता है, हम प्रेजुडाइज करते हैं जब हमारे साथ किया जाता है जो हमारे से डिफरेंट है। We they are of a different caste और रिलीजन, क्योंकि वो डिफरेंट कास्ट से, डिफरेंट रिलीजन को बिलोंग करते हैं, डिफरेंट उनका जेंडर है और अलग उनकी क्लास है। इफ वी फील ऑप्रेस्ड, अगर हमें, अगर हमारे साथ हो तो भाई हम कितने oppressed feel is delayed, we feel violated, revolution is justice justified. तो भाई अगर हमारे साथ गलत होगा तो भाई हम क्या करेंगे, रेवोल्यूशन करेंगे, ये जस्टिफाइड होगा। भाई हमें भी तो equality मिलनी चाहिए। अगर हमारे साथ अच्छा ट्रीटमेंट नहीं हो रहा तो भाई कहाँ की वो equality, कहाँ का वो justification. If we are a privileged, we deny that there is a, any oppression even as our maids and servants struggle for the dignity. भाई देखो हमारे जो मेड्स हैं, सर्वेंट्स हैं, उनको डिग्निटी के लिए स्ट्रगल करनी पड़ती है। सम टाइम हमें फील होता है कि जो सर्वेंट्स हैं उनको वो भी डिज़र्व करते हैं, अच्छा ट्रीटमेंट डिज़र्व करते हैं, है ना। वो भी, वो भी तो इंसान ही है ना। What political theory encourage us to do a examine an idea and feeling. ये जो political theory है ये एग्जामिन करती है हमारे आइडियाज़ को, हमारी फीलिंग्स को, जो पॉलिटिक, पॉलिटिकल थिंग्स की हैं। Just by a looking at them more carefully, अगर हम इनके ऊपर केयरफुली देखेंगे, इनको देखेंगे, we become a moderate in our idea and feeling. तो हम मॉडरेट बन जाएंगे अपने आइडियाज़ और फीलिंग के लिए। Finally, as students, uh, as students we enjoy debates and alloca-, uh, allocations competition. हमें ये डिबेट्स को enjoy करना होगा। We have a opinion, हमें अपने ओपिनियन देना होगा। ओके, क्या सही है, क्या गलत है, क्या जस्टिफाइड है, क्या अनजस्ट है, uh, and do not know whether they are a response reasonable or not. भाई क्या रीज़न भी देना होगा, भाई क्या क्यों जस्टिफाइड है, क्यों अनजस्टिफाइड है, है ना।
अगर कोई भी बात हो। Only when we are argue with अगर अगर दोबारा के दूसरों के साथ हम आर्गू करेंगे, ऐसा नहीं मैं बहस करने के लिए नहीं बोल रही कहीं पे आप बहस करने लग जाओ अपने पेरेंट्स के साथ, ठीक है। रीजनेबल होनी चाहिए जो भी आप बात करो, है ना, आर्गू करो, है ना। We realize the need or to defend themselves and seek our reason and arguments. Political theory expose us to systematic thinking or justice or equality so that we can polish our opinion and argue in an informed manner and for the sake of common interest. होता क्या है, अगर political theory पढ़ेंगे तो सिस्टमेटिकल वे में हम समझ पाएंगे, सोच पाएंगे, जस्टिफाई कर पाएंगे, equality, इक्वल ट्रीटमेंट हमारे साथ होगा और दूसरों के साथ भी हम करेंगे, हमारी ओपिनियन है वो अच्छे से पॉलिश होंगे, ठीक है। तो कॉमन इंटरेस्ट की को सब कुछ ये हमें पता चल जाएगा अगर हम political theory को पढ़ेंगे। Such skills of a debating rationally and a communication effectively are, are likely to be a great asset in a global information order. तो क्या भाई अगर हमें पता होगा तभी हमारी जो अ, बोलना है, हमारा जो डिबेट है वो तभी इफेक्टिव होगी अगर हमें इनके बारे में नॉलेज होगी तभी। तो ये हमारा चैप्टर भी हो गया है अब कंप्लीट। तो टॉपिक हमने कौन सा किया है, Why should We Study Political Theory, ये भाई टॉपिक हो गया है, साथ ही साथ हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है। I hope everything is clear. Thank you and God bless.